नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त और होस्ट हरीश लालवानी। आज हम सर्कल कमांड के बारे में सीखेंगे और यह भी देखेंगे कि सर्कल कितने प्रकार से बनाया जा सकता है। तो इसके लिए हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं होम टैब के ड्रॉ ब्लॉक में थर्ड नंबर का ऑप्शन सर्कल है, इससे हम शुरुआत करते हैं। इसका शॉर्टकट है सी, तो आप या तो यहाँ से क्लिक करके सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट सी भी दबा सकते हैं। ये मैं सी प्रेस करता हूँ, एंटर किया और ये अपना सर्कल बन गया। अब इस सर्कल के अलग-अलग कई सारे ऑप्शन है, अब हम उनको देखते हैं। सबसे पहले सर्कल कमांड में जाते हैं और यहाँ पे लिखा हुआ सेंटर रेडियस, यहाँ पे हमने क्लिक किया। अब हम किसी भी पॉइंट पे क्लिक करते हैं तो यह सर्कल का सेंटर पॉइंट मान, माना जाएगा। और यहाँ पे हम जितने भी साइज का सर्कल देते हैं, जैसे अभी मेरे इसमें एम एम की यूनिट दी हुई है तो मैं यहाँ पे 15 एम एम करके एंटर कर देता हूँ। तो ये देखिए, ये 15 एम एम की रेडियस का सर्कल बन गया। अगर हम इसका रेडियस यहाँ पे चेक भी करें तो ये देखिए 15 रेडियस आ रहा है इसका। अब हम वापस सर्कल कमांड पे आते हैं और सेंटर डायमीटर कर देते हैं। डायमीटर यानी रेडियस का जस्ट डबल, यानी पूरे सर्कल की चौड़ाई। अब यहाँ पे हम देखते हैं, इसको हमने सेलेक्ट किया, यहाँ क्लिक किया एक पॉइंट पे और मान लीजिए मैं इसे 40 कर देता हूँ, एंटर कर देता हूँ। अब इसका डाया 40 का हो गया है। चेक करते हैं, यहाँ पे आए और ये डायामीटर, इस सर्कल पे क्लिक करते हैं तो ये देखिए 40 का डायामीटर बता रहा है ये। अगले पॉइंट पे आते हैं, सर्कल कमांड में गए, अगला है 2 पॉइंट। मान लीजिए आप कोई ड्राइंग बना रहे हैं, यहाँ मैं लाइन टूल से मैं रेंडमली लाइन बना देता हूँ। ये हमने लाइन बनाई और फिर वापस ये लाइन बनाई। मान लीजिए आपको एक सर्कल चाहिए जो इस लाइन और इस लाइन के एंड पॉइंट से टच करता हुआ हो, तो यहाँ पे हम आएंगे और 2 पॉइंट सर्कल पे क्लिक कर देंगे। पहला पॉइंट आपने यहाँ पे सिलेक्ट किया, दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्लिक किया, ये देखिए दोनों पॉइंट्स के जस्ट सेंटर में सर्कल बन गया। तो इस तरह से आप 2 पॉइंट सर्कल बना सकते हैं। अगला सर्कल है 3 पॉइंट सर्कल। इसके लिए भी हम लाइन टूल से पहले एक शेप बना देते हैं। यहाँ मैंने एल कमांड से लाइन टूल ली, यहाँ पे क्लिक करके लाइन ली, वापस एल कमांड किया, यहाँ पे क्लिक करके लाइन दी और यहाँ पे क्लिक करके लाइन दे दी। अब आपको एक आपकी ड्राइंग की आवश्यकता अनुसार एक ऐसा सर्कल बनाना है जो इन तीनों लाइन के एंड पॉइंट को टच करे। यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे टच करता हुआ एक सर्कल बने। तो हम यहाँ पे आते हैं सर्कल में 3 पॉइंट पे क्लिक करते हैं और तीनों लाइंस के एंड पॉइंट पे क्लिक कर देते हैं। ये देखिए हमारा इन तीनों पॉइंट को टच करता हुआ एक सर्कल क्रिएट हो गया। तो इस तरह से हम 3 पॉइंट सर्कल का यूज़ कर सकते हैं। अगला है हमारा टेन टेन रेडियस। टेन का मतलब होता है टेंजेंट। टेंजेंट यानी आप जिस पॉइंट को, जिस लाइन को सिलेक्ट करते हैं उस लाइन को छूकर निकलता हुआ जो सर्कल बनेगा वो उसका टेंजेंट कहलाता है। तो यहाँ पे हम उसको यूज़ करके देखते हैं। जैसे वापस हम इसके लिए लाइन टूल, लाइन कमांड से ये रेंडमली एक लाइन बना दी और एक लाइन हम नीचे बना देते हैं। अब मान लीजिए मुझे एक ऐसा सर्कल बनाना है जो इस लाइन को और इस लाइन को छूकर बने, तो यहाँ पर हम आते हैं सर्कल पे, टेन टेन रेडियस, इस लाइन पे क्लिक किया, इस लाइन पे क्लिक किया और स्पेसिफाई रेडियस। अब यहाँ पे हमें इसको रेडियस भी देनी है, तो टेन टेन रेडियस को समझने के लिए हमने ये दो रेंडमली लाइनें खींच दी। अब हम यहाँ पर आते हैं, टेन का मतलब होता है टेंजेंट, यानी जो लाइन आपने सिलेक्ट की है उस लाइन को छूकर बनता हुआ एक सर्कल बनेगा। तो ये टेन टेन रेडियस पे क्लिक किया, इस लाइन पे मैंने क्लिक किया, सेकंड लाइन पे क्लिक किया। अब मुझे रेडियस देनी है, यहाँ पे रेडियस मान लीजिए मैं इसको 250 दे देता हूँ, ढाई सौ। एंटर किया तो ये देखिए दोनों लाइनों को छूकर निकलता हुआ ये सर्कल बन गया। इसे कहेंगे टेन टेन रेडियस, क्योंकि दो लाइनों को छुआ है प्लस साथ में हमने रेडियस भी दी है। अगले पॉइंट पे आते हैं, अगला सर्कल है टेन टेन टेन, यानी तीनों ही तरफ टेंजेंट हैं। अब हम रेंडमली यहाँ पे लाइन टूल से कुछ लाइन खींच देते हैं। जैसे ये मैंने लाइन टूल से एक लाइन खींची, स्पेस दबाया, वापस स्पेस दबा के उसी कमांड को रिपीट किया, एक लाइन खींची, वापस स्पेस दबा के उसी कमांड को रिपीट किया। इसी को हम एक आध और एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे मैंने ये रेंडमली ये रेंडमली दो अलग-अलग शेप ले लिए लाइनों के। अब मुझे टेन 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 वाला यूज़ करना है, तो यहाँ से हम टेन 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 पे आए, इस लाइन पे क्लिक किया, इस लाइन पे क्लिक किया, थर्ड लाइन पे क्लिक किया, तो ये तीनों को मिलकर जाता हुआ एक सर्कल बन गया। इसे हम, ये जो हमने रेंडमली तीन अलग-अलग डायरेक्शन में लाइन ली, इसी चीज़ को हम यहाँ पर भी यूज़ करके देखते हैं। सर्कल कमांड पे आए, टेन टेन टेन, इस लाइन को टच किया, इस लाइन को टच किया और इसे टच किया, तो ये देखिए हमारा जो सर्कल है वो तीनों लाइनों को टच करता हुआ जा रहा है, तो इसे टेन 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 सर्कल कहा जाता है। तो इतने सभी तरीकों से हम इन सर्कल का यूज़ कर सकते हैं। आज की क्लास में बस इतना ही। नेक्स्ट सेशन में नए टूल्स सीखेंगे। धन्यवाद।